केंद्रिय मंत्री गण के उपस्तित सभी महानुभाव, देवियों और सजिनों आज देश बीर सहिब जादों के अमर बलिदान को याद कर रहा है उनसे प्रेणा ले रहा है आज हादी के अमरत काल में बीर बाल दिवस के रूप में एक नया अध्याए प्रारंब हुआ है पिछले वर्ष देश ने पहली बार 26 दिसंबर को बीर बाल दिवस के तोर पर मनाया था तब पुरे देश में सभी ने भाव विभोर होकर साहिव जादों की वीर गाथां को सुना था बीर बाल दिवस भारतियाता की रक्षा के लिए कुछ भी कुछ भी कर गुजरने के संकल्प का प्रतीख है ये दिन हमें याद दिलाता है कि शाओर ये की पराकास्टा के समय कम आयो माइने नहीं रखती ये उस महान विरासत का पर्वा है जहां गुरु कहते थे सूरा सो पहचानिये सूरा सो पहचानिये जो लरई दीन के हेद पुर्जा पुर्जा कट मरे कभूना चाड़े खेद माता गुजरी गुरु गोविन सीजी और उनके चारों सहब जादों की वीदता और आदर्श आज भी हर भारतिय को ताकत देते हैं इसलिए वीर बाल दिवस उन सच्चे वीरों के अप्रतीम शावरिय और उनको जन्म देने वाली माता के प्रती राष्ट्र की सच्ची स्रद्धान्जली है आज मैं बाबा मोतिराम महरा उनके परिवार की शहादत और दिवान टोडर मल की भक्ति को भी स्रद्धा पुर्वग याद कर रहा हमारे गुरुओं के प्रती अगाद भक्ति राष्ट्र भक्ति का जो जजबा जगाती है यह उसकी मिशाल थे मेरे परिवार जनों मुझे खुशी है कि वीरबाल दिवस अब अंतराष्ट्य स्तर पर भी बनाए जाने लगा है इस वर्ष अमेरिका, ब्रिटेन, आस्टेलिया, नुजिलेंड, यूएई और ग्रिस में भी वीरबाल दिवस से जुड़े कारकम हो रहे हैं भारत के वीर साहब जादों को पुरी दुनिया और जादा जानेगी उनके महान कर्तुत्व से सीखेगी तीन सो साल पहले चमकोर और सरहिन के लड़ाई में जो कुछ हुआ वह अमीट इतिहास है यह इतिहास बे मिसाल है उस इतिहास को हम भूला नहीं सकते उसे आने वाली पीडियों को याद दिलाते रहना बहुत जरूरी है जब अन्याय और अत्याचार का गोरंदकार था तब भी हमने निराशा को पल भर के लिए भी हावी नहीं होने दिया हम भारतियों ने स्वाविमान के साथ अत्याचारियों का सामना किया हर आयू के हमारे पुर्वजों ने तब सर्वोच बलिदान दिया था उन्होंने अपने लिए जीने के बजाए इस मिट्टी के लिए मरना पसंद किया साथियों जब तक हमने अपनी विरासत का सम्मान नहीं किया दुनिया ने भी हमारी विरासत को भाव नहीं दिया आज जब हम अपनी विरासत पर गर्व कर रहे हैं तब दुनिया का नजरिया भी बदला है मुझे खुशी है कि आज देश गुलामी की मानसिक्ता से बहार निकल रहा है आज के भारत को अपने लोगों पर अपने सामर्थ पर अपनी प्रेणाओं पर पूरा पूरा भरोसा है आज के भारत के लिए साहिब जादों का बलिदान राष्ट्रिय प्रेणना का विशह है आज के भारत में भगवान बिर्सा मुंडा का बलिदान गोविन गुरु का बलिदान औरे राष्ट्र को प्रेणना देता है और जब कोई देश अपनी विरासत पर ऐसे गर्व करते हुए आगे बढ़ता है तो दुनिया भी उसे सम्मान से देखती है सम्मान देती है शाथियों आज पुरी दुनिया भारत भूमी को अवसरों की भूमी उसमें सबसे प्रथम पंक्ति में रखता है आज भारत उस टेक पर है जब बड़ी वैश्विक चुनोतियों के समवधान में भारत बड़ी भूमी का निभा रहा है अर्थ व्यवस्ता हो विज्ञान हो अनुसंधान हो खेल हो नीती रणनीती हो आज हर पहलू में भारत नई बुलंदी की तरफ जा रहा है और इसलिए ही मैंने लाल के लिए से कहा था यही समय है सही समय है यह भारत का समय है आने वाले पती साल भारत के सामर्थ की पराकास्ता का प्रतेंड प्रदर्शन करेंगे और इसके लिए हमें पंच प्राणों पर चलना होगा अपने राष्ट्रिय चरित्र को और ससक्त करना होगा हमें एक पल भी घवाना नहीं है हमें एक पल भी ठहरना नहीं है गुरुआं ने हमें यही सीख तब भी दी थी और उनकी यही सीख आज भी है हमें इस मिट्टी की आन बान शान के लिए जीना है हमें देश को बहतर बनाने के लिए जीना है हमें इस महान राष्टकी संतान के रुप में देश को बिक्सित बनाने के लिए जीना है जूटना है जूजना है और विज़ई हो करके निकलना है मेरे परिवार जनों आज भारत उस कालखन से गुजर रहा है जो यूगो यूगो में एक बार आता है आजहा के दी के इस अमरित काल में भारत के स्वनिम भविश को लिखने वाले अनेक फैक्टर एक साथ जुड़ गए हैं आज भारत दुनिया के उन देशों में से हैं जो देश सबसे जादा युवा देश हैं इतना युवा तो भारत अपनी आजहादी की लड़ाई के समय भी नहीं था जब उस युवा शक्ति ने देश को आजहादी दिलाई तो ये विशाल युवा शक्ति देश को जिस उन्चाई पर ले जा सकती है वो कलपना से भी परे है भारत वो देश है जहाँ नची केता जैसा बालक ग्यान की खोश के लिए धर्ती आसमान एक कर देता है भारत वो देश है जहाँ इतनी कम आयू का भिमन्यों कठोर चक्रवियू को तोडने के लिए निकल पड़ता है भारत वो देश है जहाँ बालक दुरू ऐसी कठोर तपस्या करता है कि आज भी किसी से उसकी तुल्डा नहीं की जा सकती भारत वो देश है जहाँ बालक चंद्रगुप्त कम आयू मैं ही एक सामराज्य का नित्रुत्व करनी और कदम बढ़ा देता है भारत वो देश है जहाँ एक लव्वे जैसा सिच्या अपने गुरू को दक्षिणा देने के लिए अकल पनिया कर्म करके दिखा देता है भारत वो देश है जहाँ खुदिराम बोज, बटुके इश्वरदत, कनकलता बरुवा, रानी गाइडिनल्यू, बाजी राउत जैसे अनेकों विरों ने देश के लिए अपना सब कुछ लोचावर करने में एक पल भी नहीं सोचा जिस देश की प्रेरा इतनी बड़ी होगी, उस देश के लिए किसी भी लक्ष को पाना असंबव नहीं है इसलिए मेरा विश्वास आज के बच्चों, आज के नवजवानों पर है बविश्य के भारत के करनधार यही बच्चे है अब यहाँ जिन बच्चों ने मार्शल आर्ट्स का प्रदर्शन किया उनका अद्भूत कौशन दिखाता है कि भारत के वीर बालक बालिकाएं का सामर्थ कितना ज्यादा है मेरे परिवार जनों आने वाले प्रती साल हमारी युवाशक्ति के लिए बहुत बड़ा आउसर लेकर आ रहे हैं भारत का युवाश किसी भी छेत्र में किसी भी समाज में पैदा हुआ हो उसके सपने असीम है इन सपनों को पूरा करने के लिए सरकार के पास स्पस्ट रोड मैप है सपस्ट वीजन है सपस्ट नीती है नियत में कोई खोट नहीं है आज भारत ने जो राष्टिय सिख्षा नीती बनाई है वो 21 सदी के युवाओं में नया सामर्थ विक्षित करेगी आज दस हजार अटल टिंकरिंग लैप्स हमारे विद्यार्थिवों में इनोवेशन की रिसर्च की नई ललक पैदा कर रही है आप स्टार्ट अपिंग्य अभियान को देखिए 2014 में हमारे देश में स्टार्ट अप कल्चर के बारे में कम ही लोग जानते थे आज भारत में सबाल लाख नए स्टार्ट अप्स है इन स्टार्ट अप्स में युवाओं के सपने है इनोवेशन है कुछ कर गुजरने का प्रयास है आज मुद्रा योजना से युवाओं के पास बैंक को गारंटी देने तक के लिए कोई सामान नहीं था इनकी गारंटी भी मोदी ने ली हमारी सरकार इनकी साथी बनी हमने बैंकों से कहां कि आप भय मुक्त होकर युवाओं को मुद्रा लोन दीजिए लाखों करोड रुप्य का मुद्रा लोन इसे पाकर करोड़ों युवाओं ने आज अपना भाग्य बदल दिया है साथियों हमारे खिलाड़ी आज हर इंटरनेशनल इवेंट में नए रिकॉर्ड मना रहे हैं इसमें से अधिक तर्युवा गाउं से कस्बों से गरीब और निम्न मद्यम भरगिये परिवारों से है इनको खेलों इंडिया भ्यान से घर के पास ही बहतर खेल सुविदाय मिल रही है पारदर्शी चयन प्रक्रिया और आधुनिक ट्रेनिंग के लिए उचीत व्यवस्ता मिल रही है इसलिए गाउं गरीब के बेटे बेटी भी तिरंगे की शान बढ़ा रहे हैं यह दिखाता है कि जब युवाहित को प्रात्विक्ता मिलती है तो परणाम कितने शांदार भूते हैं तीसरे नंबर की आर्थिक ताकत होने का मतलब है बहतर स्वास्त बहतर सिख्षा तीसरे नंबर की आर्थिक ताकत होने का मतलब है अधिक आउसर अधिक रोजगार्ड तीसरे नंबर की आर्थिक ताकत होने का मतलब है क्वालिटी अफ लाइफ, क्वालिटी अफ प्रोड़क्स, साल 2047 का विख्षित भारत कैसा होगा, उस बड़े कैनवास पर बड़ी तस्वीर हमारे युवाओं को ही बनानी है, सरकार एक दोस के रुपे, साथी के रुपे, आपके साथ मजबूती से खड़ी हुई है, विख्षित भारत निर्मान के लिए, युवाओं के सुझाव और उनके संकल्पों को जोड़ने के लिए, एक राष्ट्र व्याप्य अभियान चल रहा है, मैं सभी नवज़मानों से माई गौपर विख्षित भारत से जुड़े सुझाव साजा करने का फिर से आगर करूंगा, देश्ट युवासक्ति को एक ही प्लेटफर्म पर लाने के लिए, एक और बहुत बड़ा मंच, एक बहुत बड़ी संस्ता सरकार ने बनाई है, यह संगठन है, यह मंच है, मेरा युवा भारत, यानि माई भारत, यह मंच, अब देश की युवा बेटियों और बेटों के लिए, एक बहुत बड़ा संगठन मनता जा रहा है, आज कल, जो विट्सीद भारत संकल भी आत्राय चल रही है, उनके दोरान भी लाखों युवा इस माई भारत प्लेटफॉर्म पर रेजिस्टर कर रहे हैं, मैं देश की सभी युवाओं से, फिर कहूंगा कि आप माई भारत पर जाकर खुद को जरूर रेजिस्टर करें, मेरे परिजनों, आज भीर बाल दिवस पर, मैं देश की सभी नवजवारों से, सभी युवाओं से, अपने स्वास्त को सर्वच प्राश्पीक देने का आगरह करूंगा, जब भारत का युवाओं फिट होगा, तो वो अपने जीवन में, अपने केरियर में भी, सुपर हिट होगा, भारत के युवाओं को अपने लिए कुछ नियम अवश्य बनाने चाहिए, उन्हें फॉलो करना चाहिए, जैसे आप दिन में या सब्ता में कितनी फिजिकल एक्सरसाइज करते हैं, आप सूपर फूर्ड, मिलेट, स्री अन्न के बारे में जानते हैं, लेकिन क्या आपने इस डाइट में शामिल कर रखा है, डिजिटल डिटॉक्स, डिजिटल डिटॉक्स करने पर आप कितना ध्यान देते हैं, आप अपनी मेंटल फिटनेस के लिए क्या करते हैं, क्या आप एक दिन में परियाप्त निंद लेते हैं, या फिर निंद पर उतना ध्यान ही नहीं देते हैं, ऐसे बहुत सारे सवाल है, जो आज की आधुनी किवा पीडी के सामने चुनोती बनकर खड़े हैं, एक और बहुत बड़ी समस्या भी है, जिस पर एक राष्ट के रूप में, एक समाज के रूप में हमें ध्यान देने की जरुरत है, ये समस्या है, नशे और ड्रक्ष्टी है, इस समस्या से हमें भारत की युवा शक्ति को बचाना है, इसके लिए सरकारों के साथ साथ, परिवार और समाज की शक्ति को भी अपनी भूमिका का विस्तार करना होगा, मैं आज वीरबाल दिवस पर सभी धर्म गुरुओं और सभी सामाजिक संस्थानों से भी अगर करूंगा, कि देश में ड्रस को लेकर एक बड़ा जनांदोलन हो, एक समर्थ और ससक्त युवा शक्ति के निर्माण के लिए, सब का प्रयास आवश्शक है, सब का प्रयास की यही सीख हमें हमारे गुरुओं ने दी है, सब का प्रयास की इसी भावना से भारत विक्सित बनेगा, एक बार फिर महान गुरुप परंपरा को, शहादत को नया सम्मान नई उंचाई पर पहुंचाने वाले बीर साहब जादों को स्रद्धा पुर्वक नमन करते हुए, मेरी वानी को विराम देता हूँ, आप सब को बहुत बहुत शुब कामना है, बहुत गुरुजी का खाल सा, बहुत गुरुजी का खाल सा,